31 जनवरी 2018 को मतलब सॉरी 1 जनवरी 2018 यानि साल के पहले दिन और 31 डिसंबर 2017 यानि कि जब जो भीमा कोरेगाउ हिंसा हुई थी वो 31 डिसंबर 2017 और क्योंकि नए साल का मैं बहुत बड़ा तौफा दिया था इन वामपंथी गैंग ने मैंने उस वक्त भी 2 जनवरी को आके लाइ मैं जो लोग शायद उस वक्त नहीं जुडे थे मुझसे या जो मुझे नहीं जानते थे मैं उनसे चाहती हूँ कि आप मेरे Facebook पेज पर, Accounts पर, YouTube पर जाके वो वीडियो देखिए मैंने दो जनवरी को ही इनकी जो भी साजिश थी वो बताई थी इनकी पूरी Planning and Plotting बताई देखिए मैं तब भी भी Clear करती हूँ मैं अब भी भी Clear करती हूँ कि मेरे लिए हिंदू को एक रखना और जोड़े रखना बहुत Important है मैं किसी जात पात में नहीं मानती हूँ ना ही मैं Believe करती हूँ किसी भी जात और बात पर मेरे लिए मेरा हिंदू धर्म सबसे बड़ा है अगर कहीं गलत होगा तो मैं रोकूंगी और मैं बोलूंगी इसका मतलब यह नहीं है कि मैं उस जाती के या उस समाज के खिलाफ हूँ मैं वोन समाजिक तत्वों के खिलाफ हूँ जो पर्टिकिलर जाती के ठेकिदार बने बैठे है और जातियों को गुम रहा करने की कोशि करते हैं तो भीमा कॉरेगाव हिंसा हुई थी 31 डिसंबर 2017 और एक जनवरी 2018 ये दो दिन लगातार महारास्ट्र में और हिंदुस्तान के कुछ एरिये में लेकिन जादा नुकसान महारास्ट्र में हुआ था हम सब जानते हैं भीमा कॉरेगाव प्लेटफॉर्म जिन्हों ने श उन्सा में पांच मुख्य आरोपी है जिनने पुलीस ने गिरफतार किया और उनकी पूरी तफ्तिश चली उनके घर पे भी छापे मारी हुई है वो पांच रोग है रोना विल्शन जिस जो मुख्य किरदार में है सुधिर धवले, सुरेंद्र गाजगील, सोमा सिंग एन मह और इनहीं लोगों के ग्रूप को जोइन किया था प्रकाश आमबेड करने और प्रकाश आमबेड कर ही जिगनेश मेवानी और उमर खालिज जो है ये प्रकाश आमबेड करके ही पपेट है जो डिरेक्ली और इंडिरेक्ली इस ग्रूप के साथ जुड़े जो रोना विल्सन वाला ग्रूप है तो मैं आपको बता दू के रोना विल्सन के घर जब चापे मारी पड़ी तो उसका जो लेप्टॉप है उस लेप्टॉप में से नीजी जो उनके एक्सचेंज हुए थे इमेल जो इनके वामपंथी ग्रूप है या कहदो के माउइस्ट ग्रूप है या यह कह दो के चलो कही देती हूँ यह माउइस्ट आतंकवादियों के जो ग्रूप है यह सारे के सारे टेररिस्ट है और यह टेरर फैलाने का ही काम करते है जाज के दौरान उसके लेप्टॉप से काफी एक्सचेंज हुए जो मेल्स इंटरनल प्लानिंग और प्लॉटिंग किया गया है अब यह जो प्रपत्र है आपको यह कहेंगे कि यह जूट है तो भाईया देखो किसी के लेप्टॉप में से मिला है वो इंसान के लेप्टॉप में जो यह माउइस्ट एक्टिविस्ट है और जो गिरफतार हुआ है भीमा कोरेगाओ हिंसा में और उनके आपस में जो हुए थे conversation उसके प्रपत्र और वो सारे letters वो सारे emails सारे जो मिले हैं ये दोनों प्रपत्र में तो ये कोई fake नहीं है कोई बना नहीं सकता ये हम नहीं बोल रहे हैं पुलिस कमिशनर ने सौपे है औ जो भी ये कह रहे हो कि सब जूटे जूटे तो मैं ये कह दू कि आप इतने अंधे हो चुके हैं Congress frame में और Modi से नफरत करने में कि आपको हर चीज जूट लगती है Anyways आपको भगवान सद बुद्धी दे हम यहीं प्रातना करेंगे उस चिठी में उस मेल में उस लैपटॉप में दो चिठी ऐसी मिली एक पी एम मोधी के असेशनेशन की और दूसरी मिली कि कौन इन्हें money, machine, power का सारा backup सपोर्ट कर रहा है वो कौन सी political party है और इनके क्या agenda रह और यह कहां-कहां सफल हुए वो सारे प्रपत्र मिले है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि JNU आजादी moment जो है इस moment में एक और बंदा है रोना विल्सन यह moment हैंडल कर रहा था और उसके साथ एक और बंदा है जिसका नाम है प्रोफेसर साई बाबा यह जो प्रोफेसर और इनका साथ दिया रोना विल्सन है यह दोनों जो जेनी और डियू में जो आजादी के जो पूरे इनकी गतिविदिया है इसमें यो लोग साथ में अपरेट करते हैं अब मैं गुलामों को जो बताने जारी हूरी है मैं उनको कहते हूं भई आ देखो मेरा काम है सचा ही ब किसी पार्टी को पसंद करना एक अच्छी बात होती है लेकिन उस पार्टी के पीछे इतना पागल हो जाना कि आप अपने ही देश में बैठे उन गदारों को सपोर्ट करने लगो उस पार्टी को सपोर्ट करने लगो जो देश में हिंसा फैला रही है शडियंत्रा रच रही ह अगर आप सपोर्ट करते हो तो मुझे नहीं समझ में आता कि आप कैसे इंसान है या आपकी आपके परिवार में आपके परवरीश में आपके पैरेंस की क्या कमी रह गई कि वुनों ने गदारों को जनम दिया ठीक है तो मैं आपको पहले फर्स लेटर बता देती हूं यह जो लेटर है वो एक्चुली लेटर ऐसा है जो कि है ना थोड़ा सा आप लोगों के लिए विजिबल नहीं होता का थोड़ी थोड़ी चीजे इसमें बलर है तो मैंने इस लेटर को बकाईदा टाइप किया है यह दोनों लेटर में यह जब खतम होगा मेरा लाइव उसके बाद मैं पोस्ट करूँगी और इसे जुड़ी हुई जो भी मैं चीज़े आपको बता रही हुए सारी चीज़े मैं पोस्ट करूँगी तो ये वो लेटर है ठीक है ये लेटर लिखा गया है दो जनवरी 2018 यानि की 31 जनवरी 31 डिसंबर 2017 को भी मा कौरेगाव होता है एक जनवरी 2018 को भी मा कौरेगाव होता है और दो जनवरी को ये लेटर लिखा जाता है रोना विलसन को लिखते है डियर कॉमरेड रोना रेड सल्यूट लाल सलाम इसमें ये पहली जो इंपोर्टन चीज़े वही मैं आपको नोटिस ज पाकी की चीज़ आप पढ़ लीजिएगा जब मैं लगा दूँगी उसको अपने टाइम लाइन पे ये कह रहे है ये रोना मैं आपको बता दू कि इन्होंने पहला शब्द ये जो पूरा कॉन्वर्जेशन हुआ उसमें इसने का है पॉलिटिकल प्रिजनर ओर्गिनाइज जिसे बैंड किया गया था और ये हमने नहीं किया है ये श्री आरपी एन सिंग जो की मिनिस्ट्री ऑफ होम अपफेट्स थे उस वक्त 2014 में उन्होंने ये लिस्ट जारी किये मैं आपको ये भी पोस्ट करूंगी अपनी टाइम लाइन पे ताकि आपको ये सारे सबूत मिले क्योंकि हवा में हम बात नहीं करते हैं हम प्रूफ और तत्ति के साथ ही बात करते हैं इसमें इनोंने जिस प्रिजनर जिस पॉलिटिकल प्रिजनर उसका बात करी है वो पॉलिटिकल प्रिजनर पार्टी का नाम है कमीटी फॉर रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर इसका नाम है CRPP जो कि Rona Wilson इसका हेड इस पार्टी का जो अल्रेडी बैंड हो चुकी है यह organization अल्रेडी बैंड करी थी Congress के ही कारेकाल में संसद में 2014 में Ministry of Home Affairs ने यह 74 की सूची जारी की उसमें 21 नंबर की डेली की अलग-अलग state की जारी की गई डेली में यह 21 नंबर पर यह जो CRPP जो है Rona Wilson की organization उसको bend किया था Rona Wilson इसी कोई handle करता है अब आते हम पत्र में तो उससे related यह पार्टी की बात हो रही है इनकी यह कहते है कि की comrade Manglu और दीपू have been coordinating the koregao program since two month with comrade सुधीर मतलब दो महिने से Manglu और सुधीर यह जो है वामपंथी हम लोग जैसे श्री लगाते है वैसे यह com लगाते है comrade जो होते तो short में com कर देते है तो यह com मंगलू है और com सुधीर है वो दो महिने से भीमा कोरेगरा पूरा प्लान कर रहे थे com सुधीर के साथ मिलके मतलब मैं आपको बता दू कि they are have been able to get the support from large section of Dalit across the state मतलब दलितों का इस्तिमाल करते हुए उन्हें खतियार एक टूल की तरह इस्तिमाल करते हुए इन्होंने पूरे महरास्ट्र में उब्द्रव मचाया यह आगे लिखते है अपने इस प्रपत्र में कि R.D.A.A. com जिगनेश and com उमर are young fighters of our revolution जिगनेश और उमर हमारी जो ये करांती है इसके young fighters है जो की प्रकाश आमबेड करके थुरू हमें support कर रहे हमारी organization को मतलब इनकी organization का एक हिस्सा प्रकाश आमबेड कर भी है और जिगनेश और उमर जो है वो इनको join किये है प्रकाश आमबेड करके जरी और ये young fighters है ये पता नहीं कौन से fighters है मुझे समझ में नहीं आता है लेकिन ये मंच इनों ने उस वक्त शेयर किये थे भीमा कोरेगाओ में मैं आपको बताया भी था कि ये propaganda क्या थे पूरे इसके इलावा जिगनेश और उमर इन लोगों की planning में पूरे पूरे शामिल थे वो ये letter च कौम सुधीर for this task, कौम सोमा and कौम सुरेंद्र are authorized to provide funds for future programs ये कहते है कि जुलाई और अगस 2017 और 2017 डिसंबर में भीमा कोरेगाओ होता है और ये कहते है कि इन लोगों को fund मिला था भीमा कोरेगाओ plot करने के लिए सोमा और सुरेंद्र ने इस fund को authorized किया था, fund मिला था सुधीर को कौम सुधीर को और ये जो कौम सोमा है जिसे भी arrest किया गया और कौम सुरेंद्र है ये लोगों ने fund जो है इन लोगों को authorized किया गया था सब जगे देने के लिए इस भीमा कोरेगाओ हिंसा के लिए आगे ये लोग लिखते है कि भीमा कोरेगाओ agitation has been very effective ये इतने क्या बोलते है गदार एक नंबर के इतनी बड़ी हिंसा करी इतना बड़ा उब्द्रव मचाया दलितों का इस्तमाल किया और फिर ये लिखते है कि ये सारा आप लोगों का support मिला और पैसा मिला fund विला हमने अ के लिए anyways इनका चाल चरीतर चहरा हमें पता है expose करना जरूरी था इनके internal letter से ये सारे proof मिले तो मैं expose कर रही मैंने पहले भी किया था मैं अब प्रूफ के साथ इनको expose कर रही हूँ आगे ये लिखते है कि death of a youth must be exploited to prepare future agitations and propaganda material मैं आपको बता दू कि उस वक यूवा की जिसको इ उसका पूरा-पूरा इस्तमाल करो आगे के agitations और propaganda material के लिए मतलब ये लोग लाशों पर राजनीती करते हैं जूटे आसू बहाने की जो ये लोग कवायत कर रहे हैं दलीतों के नाम पर दलीतों को जो भढ़का रहे हैं हिंदूों से दलीतों को अलग करने का जो ये शडिय अगल पाटी अपनी पसंदे से चुन सकते हैं लेकिन ऐसे घटिया लोगों को आप अगर समर्थन करते हो तो आप लोग गदार हैं आगे ये लोग कहते हैं इनके प्रोपोगेंडा में आपको बताती हूँ ये जैसे जैसे हमें सामने आते हैं ये विदेशों में जाके इंसीडेंट ट्राइट टू एंगेज विद अब फ्रेंड़न एं लंडन एं एल्सवेर राधा डिसूजा आजाद मारकर्स और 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 इंडिया प्रोपोगेंडा ये लोग चलाएंगे जैसे कि मैं आपको बता दू कि हाली में बीबीसी पर अरुंदिती र बेहन अगर इतना टेरिबल वॉयलेंस होता तो आप अभी तक कैसे बची हुई है कि आप इंटरनेशनली और नेशनली इंडिया को हिंदूों को पीए मोधी को डिफैम करती है और ये खुले आम गालिया बकती है हिंदू टेरर भगवा आतंकवाद भगवा टेरर का आप न इंडिया को डिफैम करने की कोशिश कर रहे हैं इंटरनेशनली और उसमें जाके ये बोलती है कि मुस्लीमों पर और माइनॉरिटीज पर तो अत्याचार हो रहा है सड़कों पर लिंच हो रहा है ये बहन ऐसा जाके वहां पर बोल रही है और मीट शॉप, लेदर बिजनस, ह कौन से मीट शॉप और हेंडिक्राफ्ट और लेधर बिजनस बंद हो गए इंडिया में अगर इलिगल कोई धंदा कर रहा है और इलिगल धंदे बंद हो रहे हैं और इनको अगर लगता है कि यह सब मतलब क्या हो रहा है कि मुस्लिमों पर अत्याजार करने के लिए बिजनस ब अगर आप जिस कॉंस्टिटूशन को हाथ में लेके घुमते हो उसी कॉंस्टिटूशन की आप धज्या उडाते हो उसी लॉइन ओर की अप धज्या उडाते हो और फिर आप इंटर्नेशनल ही जाके यह कहते हो कि मुसल्मानों से उनके बिजनस छीने गए है है इनके जो फ्रेंड है मैं आपको बता दो कॉंग्रेस इंदुस्तान को तोडने वालों का साथ दे रही है इस प्रोपोगेंडा में Congress जो है वो क्या है वो इन माविस्ट लोगों के propaganda को पूरा करने के लिए इनको money और machine power देती है इनका जो दलाल है, mediator इनके दलाल है जिगनेश मेवानी, उमर खालिद, कनिया, हार्दिक पटेल ये सब इनके दलाल है Anyways, हार्दिक पटेल इनकी communist activity में शायब directly नहीं है, लेकिन indirectly तो है, क्योंकि हम जानते कि वो इनने support कर रहा है हर तरीके से और क्योंकि गुजरात में भी जब पार्टिदार agitation हुआ था, तो हार्दिक को पूरा funding Congress से हुआ था, ये सब जानते है directly और indirectly वो हमेशा Congress को support करते हैं, वो भी हमें सब पता है जिगनेश मेवानी का भी जैसे चुनाव लड़ना, PFI से उसे fund मिलना, अरुंदिती रॉय का उसको fund देना, फिर ये भीमा कौरेगाव का होना, वो मंच उसका share करना, प्रकाश अंबिडकर के साथ उसके ये और अब लेटर में दी जब उसके नाम का, मतलब खुल रहे हैं ये सारे नाम तो पता चलता है कि जिगनेश मेवानी जो इनका मध्य, जो क्या कहते हैं, जिसको हाँ, दलाल, इस दलाल के थुरू ये लोग ये सारी financial help, उस माविस्ट लोगों को और वामपन्थी लोगों को Congress बेकप सपोर्ट करती हैं और इनको पहुचाती है, जो कि इनों ने साफ-साफ अपने इस प्रपत्र में, अपने इस इमेल में लिखा है, कि who suggested, आगे ये कहते हैं, who suggested, Congress suggest कर रही है, to continue delete mobilization more aggressively, whatever legal and financial aid is required, they are ready to provide to through the intermediary, जिगनेश, जो भी legal और financial मदद की जरुद पड़ेगी, इनका जो दलाल है, जिगनेश, उसके थुरू ये इन लोगों को provide करेंगे, पर throughout पूरे देश में दलित का जो इन लोगों ने शडियंत्र रचा है, वो बड़े scale पर आप लोग फैला और उसके लिए आपको जो भी support चाहिएगा, वो Congress करेगी, इस से जादा क्या सबुच च इनको ये लोग, terrorist support भी infect Congress इन लोगों को करती है, आप लोग मुझे कहते हो न क्यों Congress के पीछे पढ़ी रहती, आप दूसरी पार्टी के पीछे पढ़ी नहीं रहती, दूसरी पार्टी कितनी आकात ही नहीं है, दूसरी पार्टीों को support करने वाली Congress पार्टी है, तो इनका ज कहते हैं कि दलित सेंटिमेंट्स अर क्लियरली अगेंज ब्रामिन सेंटर्ड एजेंट आफ बीजेपी और आरेसेस के विरुद्ध यूज करेंगे और हिंदुस्तान में आरज जक्ता का लार्ज स्केल पर माहौल क्रियेट करेंगे यह कहते हैं इस शुट भी कनवर्टेड इं हम आपको लीगल और फाइनेंशल सपोर्ट करेंगे पर आप यह चीज करिये आगे यह कहते हैं आगे यह कहते हैं इट विल बी अन्डवटेडली हेल्टो टेक दाउन दमोधी रत असीसें असिस्टेंस पर रिलीज अप सीनियर पॉलिटिकल प्रिजनर इंक्लूदिंग और सॉरी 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 माइश्टेक इट विल अंडवटेडली हेल्टो टेक दाउन दमोधी जगरनौत इन तो थाउजन नाइटी मतलब इने लगता है कि गुजरात इलेक्शन में जो यह सफल हुए आट नौ सीटों से इन लोगों ने लोगों ने लौस हुई है भाजपा को मै मानती हूँ आट नौ सीटों की लौस हुई है इनने लगता है कि गुजरात इलेक्शन में जो PFI और SDPI से जिगनेश को जो फंड मिला अरुंदिती रोय ने जो फंड दिया उससे जिगनेश ने जो दलित आंदोलन गुजरात में क्रेट करा और कॉंग्रेस ने जो वहादि कॉंग्रेस हमें समर्थन कर रही है और इसका हमें साफ साफ रिजल्ट गुजरात में दिखा कि विच इस विजिबल थ्रू गुजरात इलेक्शन रिजल्ट कॉंग्रेस फ्रेंड्स हैव एशॉर्ड एसिस एसिस्टेंट्स फर रिलीज ऑफ सीनियर पॉलिटिकल प्रिजनर इंक्लूडिंग कॉंग्रेस इनको एशॉर कर रिए कि आप हमारे लिए यह सब हमें हेल्प करिए मोधी रत 2019 रोकने के लिए आप त्रू आउट यह दलित वाला मुद्दा पाटिदार वाला मुद्दा किसान वाला यह सब जाती वादी मुद्दे यह सारे आप बढ़ाओ बदले में आपको पूरा-पूरा समर्थन देंगे जो कॉमरेड कोबार और कॉमरेड साही बाबा और यह लोग जो है वो प्रोफेसर्स है डेली यूनिवर्सिटी के जी एन साही बाबा यह प्रोफेसर्स को हम लोग छुडवाएंगे जो अभी मौइस्ट एक्टिविटी क जुर्म में जेल में बंध है मैं आपको बता दू कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की अभी रिसेंटली दिवारों पर यह डेली यूनिवर्सिटी की दिवार है इस दिवार पर लिखा है फ्री प्रोफेशल जी प्रोफेसर जी एन साही बाबा जी एन साही बाबा को आप फ्री करिए stop operation green hunt आपको ये उल्टा दिख रहा होगा मैं बाद में ये पोस्ट करूँगी तब आप देख लीजिएगा मैं आपको बता दू कि साई बाबा जो है जी एन साई बाबा वो डेली उनिवर्सिटी के वामपंती प्रोफेसर है जो अभी अरेस्ट के हुए जेल में है और दूसरी इन्होंने दिवार पे लिखा है stop operation green hunt मैं आपको बता दू green hunt वो operation है जिसे भारती सेना ने माविस्ट आतंकवादियों को यानि नकसलियों को मारने के खतम करने के लिए green hunt operation किया था इसलिए उसमें काफी ये जो कहते है नकसली आतंकवादी मारे गए इसलिए डेली युनिवर्सिटी की दिवारों पर वहां के जो student है उन्होंने लिखा stop operation green hunt ये चलता है जेन्यों डियू में पढ़ाई नहीं होती है जेन्यों डियू में बकाइदा यंग आतंकवादी पैदा किये जा रहे है उनके brainwash किये जा रहे है जो माबाप मुझे देख रहे है और ज USDF अब मैं आपको फिर से बता देती हूँ ये USDF क्या है USDF भी एक ऐसी ही band organization है जिसे 2017 में मैंने आपको का था ना total 74 organization band की थी Congress के ही ministry में संसत में ये है USDF United Student Democratic Front ये organization का भी उसमें नाम था जो organization West Bengal से है ये organization इन्होंने band करी थी और ये कह रहा है कि our USDF activist can support us to organize protest across the BJP across the BJP rule state यानि भाजपा के जो जो राज्य है वहाँ पे हमारे जो ये USDF के जो बच्चे है वो हमें पूरा पूरा आरजगता फैलाने में support करेंगे मतलब तोड़ फोड करो उब्द्रव मचाओ शडियंत्र रचो बेगुनाओं की जाने लो करोड़ों की प्रो लोगों ने नाम लिया तो क्या मेरे कुछ सवाल है अब कॉंग्रेस अरजगता और हिंसा करवा के सत्ता की और बढ़ेगी क्या कॉंग्रेस एंटी इंडिया गैंग के साथ गंदबंधन करकर और उनको पूरा-पूरा मनी पावर मशीन का और लीगल सारे support करकर देश की सत्त हासिल करेगी। Desperate Congress की ये भूल गई है कि इनके असली चैरे द्रेश को पता तो चली गए। लेकिन आज ये जो प्रपत्र इनके जो मिलते हैं उसमें ये साफ साफ चब इनके नाम आते हैं तो मेरे ना कॉंग्रेस को ये सवाल है कि किया आप मतलब सत्तामों में इतने अंदे हो गए हो कि आप अपने देश के टुकडे कर रहे हो या ऐसी गलत गती वीदियों में आप समर्थन दे रहे हो जिसमें आपका नाम चीक-चीक के सामने आ रहा है मैं आपको बता दू कि ये जो पाँचो असमाजिक तत्व है ये पाँच कॉंसे है? कॉंग्रेस, वामपन्थी प्रॉफेसर्स, माउइस, जो इनके मिडियेटर है चोथे जो मिडियेटर है जिगनेश, उमर, कनेया, हार्दी किये सारे इनके मिडियेटर और पाँचवा इनका तत्व है मेंस्ट्रीम मिडिया जर्नलिस्ट ये पाँचों मिलकर जो रक्तपात कर रहे है जो उब्द्रव मचा रहे है इनको एक्सपोस करना जरूरी है कभी अंदसवार भी पूरा इनका प्लानिंग था और अब ये MP की तरफ आपने देखा ना राउल गंधी दो दिन से MP में जिस तरह से वो पूरा क्रियेट कर रहा है आरजकता का मावल और किसानों उनको अंदसएलित लnten का मावल गंटे अभी आपने जिस मटपने ँग तरह उनकर ठीप वोड़क पिस्यार उनको झाल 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 झाल